बोजपुरी पावर स्टार पवन सिंग और भोजपुरी सुपरस्टार खेसारी लाल यादों में क्यूं है दुस्मनी इसका खुलासा पहली बार खेसारी लाल यादों ने खुद कपिल शर्मा शो पर किया जी हां हम आपको बता दे कि कपिल शर्मा शो में खेसारी लाल यादों दिनेस लाल यादों ने रहुआ राली चटर जी और आमरपाली दुबे जैसे कई बड़ी सितारे आये हुए थे आपको यहाँ यह बता दे कि भोचपुरिया इन स्टार्स ने कपिल शर्माशों में समाही बान दिया अब आपको हम उतरते हैं मुद्दे की बात लेकर यहाँ पर बात होने लगी कि भोचपुरी स्टार्स में किन किन में पटती नहीं है भाई यहां पर यह बताया गया कि मनोस्तिवारी और रवी किशन एक दूसरे को फूटी आँख नहीं सुआते तो वहीं पवन सिंग और खेसारी लाली आदो भी एक दूसरे को नहीं पसंद करते जब ये सवाल खेसारी लालियादों से किया गया कि उनमें और पवन सिंग में क्यों नहीं पड़ती इस पर तो खेसारी लालियादों चुप रहें लेकिन दिने इस लालियादों ने इसकी पोल खोल दी जिहां दिने इस लालियादों ने इसकी पोल कुछ इस्तरक हो दी उनका कहना है कि खेसारी लाल यादों की बड़ाई पवंसिंग सुन नहीं सकते क्योंकि खेसारी लाल यादों में बड़ बुलापन बहुत है और ये बड़ बुलापन पवंसिंग को जरा भी रास नहीं आता अगर खेसारी लाल यादों की तारीफ पवन सिंग के आगे किसे ने कर दी तो पवन सिंग वहां से उठकर चले जाते हैं यहां हम आपको एक्जेक्टली बताते हैं निरहुआ ने क्या कहा विरववा ने ये कहा एक बार दिल्ली में पवन सिंग और खेसारी लालियादो एक होटिल में रुके हुए थे वहाँ खेसारी लालियादो ने पवन सिंग से कहा कि मैं एक ऐसा होटिल बना रहा हूँ जो पाने के बीचों बीच हूँ इस पर पवन सिंग न कुछ बोले सीधा सोफे से उठे और आगे बढ़ने लगे इस पर के सारी लालियादों ने पुछा भ्रिया क्या हुआ आप क्यू उठके आगे जा रहे हैं तब पवन सिंग ने कहा अगर तुमने इस से आगे कोई भी एक शक्त बोला तो मैं खिड़की से छलांग लगा लूँगा और इस वक्त कमरे में तुम मेरे साथ हो लोगों का शक तुम पर जाएगा कि आखरी वक्त में तुम मेरे साथ थे इस पर खेसारी लालियादों ने कहा अभी तुम्हें बस ऐसा सोच रहा हूँ तब फिर पवन सिंग ने इसे डाटते हुए कहा कि फिर तुमने बोला अब मैं जा रहा हूँ पुद ने इस पर खेसारी लालियादों चुप बैट गये आपको ये पता दे कि ये पूरा वाकया दिने इस नालियादों निरहुआ ने कपिल शर्मा शो में सभी दर्शुकों के सामने नैशनल टेलिविजन पर कहा और ये जग जाहिर हो गया कि पवन और खेसारी में अभी भी नहीं पड़ती हाँ ये बात भले ही मजा किया तौर पर थी लेकिन ये जग जाहिर हो चुका है कि पवन और खेसारी एक दूसरे को बिल्कुल रास नहीं आते और ऐसे ही कई इंट्रेस्टिंग खुला से दरकपिल शर्मा शोपर दिनेस लाल यादो निरहुआ और खेसारी लाल यादो दोलों ने मिलकर किये होचपुरी जिगत की होट और मसालेदार वोस्टिप के लिए हमने सब्स्राइब करना बिल्कुल नहुनी है